हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल पर द्रूवी स्पूर्ध हब आज हम बनाएंगे सेवईया उसके लिए हम लेंगे एक कड़ाई उसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच घी घी अच्छी तरह गरम होने के बाद हम इसमें सेव डालेंगे 200 ग्राम यहां पर मैंने सेव ली है उसे हम सेख लेंगे जब तक हलका ब्राउन कलर ना आ जाए तब तक फिर हम एक कड़ाई लेंगे उसमें हम डालेंगे 1.5 लीटर मिल्क फुल फेट मिल्क यहां पर लेना है हमें झालेंगे दूत को हमें 10 या 15 मिनिट तक उबालना है 15 मिनिट बाद अच्छी तरत दूद उबल जाने के बाद हम इसमें सेव डालेंगे जो हमने सेख ली थी उसे 10 मिनिट तक इसी तरह हमें उबालना है सेव और दूद को एक साथ फिर हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मज घर की मलाई यह ओप्शनल है इससे थोड़ी क्रीमी बनती है सेव या मलाई डालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक बड़ा कप शक्कर का आप अपने स्वाद के अनुसर डाल सकते हो फिर थोड़ी देर हम इसे पकाएंगे फिर हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मज ड्राइफ रूट कटे हुए बादाम और काजू डाले है फिर सेव या रेडी है हम इसे सर्फ कर देंगे अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेर और सबस्क्राइब करना ना भूले थैंक यू